जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो 10TH PASS EX SERVICEMEN के लिए रेलवे में वैकेंसी निकलने वाली है, जिनको कि लेवल 1 पोस्ट के नाम से भी जान, जाना जाता है, तो उस पोस्ट में ऐसी क्या खास बात है कि जो इस बार EX SERVICEMEN के लिए वो काफ़ी विशेष है। उसका जो लेवल है एग्जाम का वो क्या होगा, कुछ एक हम सैम्पल क्वेश्चन पेपर भी देखेंगे, पिछले वर्षों में आए हुए कुछ एक क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे ताकि आपको ये पता लग सके कि ये जो एग्ज़ाम है इसका लेवल क्या रहेगा और इसको निकालना कितना कठिन है। दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएँ और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएँ ताकि सारी लेटेस्ट जानकारी आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो दोस्तों, जैसे मैंने बताया कि ये इस बार का जो रेलवे का लेवल 1 की पोस्ट है ये काफ़ी स्पेशल है EX SERVICEMEN के लिए। कुछ एक रीज़न है जिनकी वजह से ये EX SERVICEMEN के लिए काफ़ी खास हो जाती हैं। सबसे पहले तो ये जो भी पोस्ट है ये 10th लेवल की पोस्ट है, यानी कि 10th PASS EX SERVICEMEN इसमें अप्लाई कर, कर सकते हैं। हालांकि कुछ एक जो पोस्ट होंगी वो 10th PASS प्लस आईटीआई की होंगी, लेकिन फिर भी ऐसी काफ़ी पोस्टें रहेंगी जो सिर्फ 10th लेवल का EX SERVICEMEN इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा एजुकेशन क्वालिफिकेशन की आवश्यकता नहीं है। इसमें दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो वैकेंसी है काफ़ी बड़ी मात्रा में आने वाली है, कि 40,000 से लेकर के 50,000 वैकेंसी अवश्य इसमें देखने को मिलेंगी और इससे ज़्यादा भी बढ़ सकती हैं। और इसमें जो पोस्ट होंगी वो लगभग आपके सभी डिपार्टमेंट्स जो रेलवे के होते हैं, जैसे mechanical, engineering, traffic, electrical department, ये सारे डिपार्टमेंट्स के अंदर ये वैकेंसी इसमें आएंगी। तो अच्छी बड़ी मात्रा में वैकेंसी हैं। जो भी EX SERVICEMEN जो काफ़ी जो 10th PASS हैं और काफ़ी लंबे समय से वैकेंसी का वेट कर रहे हैं, जो या फिर जो रिसेंटली जो EX SERVICEMEN हैं वो रिटायर हुए हैं और जो 10th PASS हैं, तो उन सब के लिए एक काफ़ी अच्छा मौका हो सकता है। ये इंडियन ARMY के बाद जो सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया के अंदर वो इंडियन रेलवे है और इसके जो प्रमोशन है और बाकी जो फैसिलिटीज़ हैं वो भी बाकी सभी सरकारी डिपार्टमेंट से बेहतर हैं। तो इस वजह से ये काफ़ी सुनहरा मौका है EX SERVICEMEN के लिए। बात करें सैलरी की तो लेवल 1 की इसमें सैलरी रहेगी। स्टार्टिंग ग्रॉस सैलरी आपके लगभग 40,000 के आसपास होगी और उसके बाद हर साल जैसे आपके इंक्रीमेंट लगते हैं, आपके प्रमोशन होते हैं, तो उसी हिसाब से फिर आपकी सैलरी जो है बढ़ती जाएगी। एज रिलैक्सेशन ऑलरेडी मैंने पिछले वीडियोस में डिस्कस कर दिया था। 36 साल नॉर्मल कैंडिडेट के लिए है। EX SERVICEMEN, जो भी EX SERVICEMEN 50 साल से नीचे की उम्र के हैं वो सभी इसमें ट्राई कर सकते हैं, आप ये मान के चलिए। तो जिन्होंने अपनी 50 साल की एज प्राप्त नहीं की और सरकारी नौकरी में जाना चाहते हैं उन सभी के लिए एक बेहतरीन मौका हो सकता है। इसमें एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ये जो, जो जॉब था ये पहले ग्रुप डी में आता है, लेकिन अभी इन सारी पोस्टों को ग्रुप सी में कर दिया गया है। यानी कि ग्रुप सी जो आप बाकी जो जॉब्स देखते हैं जैसे SSC CHSL के जॉब होते हैं, बैंक क्लर्क के जॉब होते हैं, तो इन पोस्टों को ग्रुप सी में लाने का मतलब है कि इन पोस्टों को अपग्रेड किया गया है। सैलरी वाइज भी इनमें फ़र्क देखने को मिलेगा और इनका जो काम है उसमें भी आपको फ़र्क देखने को मिलेगा। तो काफ़ी बढ़िया ग्रुप सी के जॉब में अगर 10th PASS के लिए ग्रुप सी का जॉब मिलता है तो काफ़ी एक अच्छी बात है।
दोस्तों, जो लोग सेना में नौकरी कर रहे हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जब इसका नोटिफिकेशन आएगा, उसकी जो अप्लाई करने की लास्ट डेट होगी, उसके एक साल के अंदर अंदर आपको सेना से डिस्चार्ज होना होगा, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है मेनली एक ही चीज़ पे डिपेंड करेगा, वो है आपका जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और उसी के बेस पे आपकी मेरिट बनेगी। और दूसरा इसमें एक फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा जो कि एक्सर्विसमैन के लिए बिल्कुल नॉर्मल है, तो आराम से सभी इसमें क्वालिफाई कर जाएंगे। सीबीटी आपका टोटल 90 मिनट का होगा, इसी में आपका सिलेक्शन पूरा डिपेंड करेगा। इसमें चार सब्जेक्ट्स होंगे आपका, general science, mathematics, general intelligence और जनरल अवेयरनेस। जनरल साइंस और मैथमेटिक्स के 25-25 क्वेश्चन होंगे, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के 30 क्वेश्चन होंगे और जनरल अवेयरनेस के 20 क्वेश्चन होंगे। टोटल आपके 100 क्वेश्चन होंगे और इसमें आपकी वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग भी होगी। दोस्तों, इसके बाद जो आप फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है वो काफ़ी नॉर्मल होता है। इसमें आपको 100 मीटर तक 35 किलो का वेट लेके जाना है और इसके लिए आपको 2 मिनट का टाइम मिलता है। इसके अलावा आपको 1000 मीटर यानी कि 1 किलोमीटर की रेस करनी है 4 मिनट और 15 सेकंड के अंदर। तो काफ़ी नॉर्मल है, सभी इसको आराम से क्वालिफाई कर लेंगे। दोस्तों, इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में मैं पहले भी बता चुका हूं कि जो इसका जो लेवल 1 की जो वैकेंसी है उसके लिए जो रेलवे का ने जो कैलेंडर जारी किया था उसमें जो डेट थी अक्टूबर से लेकर के दिसंबर के बीच में दी थी, लेकिन अक्टूबर ऑलरेडी निकल चुका है, नवंबर भी लगभग निकलने वाला है। तो अभी किसी भी टाइम के ऊपर ये आपको जो एग्जाम का जो नोटिफिकेशन है वो आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों, अभी देख लेते हैं कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो कि पहले ग्रुप डी रेलवे के एग्जाम में आ चुके हैं, लेवल 1 के एग्जाम में आ चुके हैं। तो इससे आपको पता लगेगा कि जो एग्जाम का स्टैंडर्ड है वो किस प्रकार का रहता है। तो मैंने 10-12 क्वेश्चन लिए हैं जो पिछला जो क्वेश्चन पेपर है उससे। तो इसमें मेनली देख लेते हैं वन बाई वन की कौन कौन से क्वेश्चन है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि जो सबसे पुराना पब्लिक सेक्टर बैंक है, यानी कि जो सरकारी बैंक होते हैं, इनमें जो सबसे पुराना जो सरकारी बैंक है वो कौन सा बैंक है। तो ये जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन है, तो यहाँ पर इसका आंसर है इलाहाबाद बैंक। तो इस प्रकार से आपके जो पुराने इंस्टीट्यूशन हैं उनके बारे में चीज़ें पूछी जा सकती हैं। दूसरा स्क्वायर रूट, जैसे मैथ का सिंपल क्वेश्चन है, स्क्वायर रूट पूछा गया है, पाँच हज़ार चार सौ छिहत्तर का स्क्वायर रूट क्या होगा। तो जैसे स्क्वायर रूट आपको निकालना आना चाहिए, तो जो भी स्क्वायर रूट के क्वेश्चन आते हैं, क्यूब रूट के क्वेश्चन आते हैं, वो आपको आने चाहिए लेवल 1 के एग्जाम में। दोस्तों, इसके बाद जैसे सेंटेंस के क्वेश्चन आते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल इसमें जो स्टेटमेंट है वो दिया गया है कि जो पेरेंट्स हैं वो हाई फीस कर देने के लिए तैयार हैं अच्छी एजुकेशन के लिए। तो इसमें दो कंक्लूजन दिए गए हैं। पहला कि जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन देना चाहते हैं, जो कि सही बात है। और जो सेकंड जो स्टेटमेंट है वो वो दिया वो है कि जो अच्छी एजुकेशन है वो सिर्फ हाई फीस से दी जा सकती है, परंतु ये सही नहीं है, क्योंकि अच्छी एजुकेशन कोई ज़रूरी नहीं है हाई फीस से दी जाए, वो आपको कम खर्चे पे भी मिल सकती है। तो इसलिए जो इसका आंसर है वो ओनली कंक्लूजन वन फॉलोज, यानी कि हर पेरेंट्स चाहता है कि उनके बच्चों को अच्छी एजुकेशन मिले। तो इस प्रकार से आपके स्टेटमेंट और कंक्लूजन से संबंधित क्वेश्चन बाकी एग्जाम्स में भी आते हैं, तो लेवल 1 के एग्जाम में वो आ सकते हैं।
इसमें फिगर्स वाले क्वेश्चन आ सकते हैं कि जैसे इसमें पूछा गया है कि जो इमेज है, इसका जो रिवर्स फिगर होगा या वाटर इमेज होगी वो क्या होगा। तो जैसे इसको अगर वाटर इमेज में खड़ा करते हैं, वाटर इमेज तो इसकी जो वाटर इमेज होगी वो ये इसका ठीक उल्टा जो कि आप इमेज ए में देख रहे हैं वो होगी। दोस्तों, इसके बाद जैसे कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन आते हैं, जैसे हालाँकि इसमें जो कोडिंग डिकोडिंग होती है वो काफ़ी नॉर्मल लेवल की आती है, ज़्यादा हाई लेवल की कोडिंग डिकोडिंग नहीं आती। जैसे इसमें आप देख रहे हैं कि जो एल I T है उसको कोड किया गया है बारह नौ सौ बीस के साथ, यानी कि जो एल है वो बारहवां अक्षर है ए बी सी डी का, आई है वो नौवां अक्षर है और टी है वो बीसवां अक्षर है। तो इस प्रकार से इसको बारह नौ बीस की जो कोडिंग दी गई है। इसी प्रकार से पूछा गया है कि जो टी एच ए टी यानी कि दैट का जो कोडिंग है वो क्या होगा। तो यहाँ पर जो दैट का कोडिंग होगा वो ऑप्शन नंबर थ्री बीस इक्यासी बीस होगा, क्योंकि जो बीसवां लेटर जो टी है वो बीसवां लेटर है, जो एच है वो आठवां लेटर है, ए है वो पहला लेटर है और बीस फिर जो टी है ला, लास्ट का लेटर है। तो इस तरह आपको हर जो आपका अल्फ़ाबेट की आपको कोडिंग इसमें देनी है। दोस्तों इसी प्रकार से कोडिंग डिकोडिंग का सेम क्वेश्चन है, उसको दूसरे तरीके से पूछा गया है। जैसे M E N U menu को जो कोड करेंगे तेरह पाँच चौदह इक्कीस, तो इनका जो अल्फ़ाबेट में स्थान है यानी कि एम तेरहवां लेटर है, ई पाँचवां लेटर है, एन चौदहवां लेटर है और यू इक्कीसवां लेटर है। इसी प्रकार से आपको F double O D food को कोड करना है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर चार होगा, क्योंकि जो एफ है वो छठा लेटर है, ओ, ओ जो ओ है वो पंद्रहवां लेटर है, इसलिए दो बार पंद्रह पंद्रह है, और डी है वो चौथा लेटर है तो फोर आया है। तो इस प्रकार से आप इसको डिकोड कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद जैसे स्क्वायर रूट का मैंने बताया कि square zero point zero three two four का स्क्वायर रूट क्या होगा, तो आपको स्क्वायर रूट निकालना आना चाहिए। दोस्तों इसके बाद एक जो जो नॉर्मल जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन हम बोल सकते हैं कि जो पहला विदेशी भवन था वो किस कौन से स्टेट के अंदर इस्टेब्लिश किया गया, तो ये जो विदेशी भवन है ये महाराष्ट्र के अंदर इस्टेब्लिश किया गया। दोस्तों इसमें एक चीज़ और भी है कि जो आपकी जो करंट जीके होती है, करंट में जो आपके स्टेट्स के अंदर कोई चीज़ें हुई हैं उन्हीं में से पूछा जाता है। तो नॉर्मली जो एग्जाम्स होते हैं उनमें जो पिछले छः महीने की जो जनरल अवेयरनेस की जो चीज़ें हुई होती हैं पूरे देश में या विदेश में, उन्हीं के बारे में ज़्यादा पूछा जा सकता है। जैसे कि इस साल ओलंपिक्स हुए थे तो ओलंपिक्स के बारे में ज़्यादा पूछा जा सकता है। तो इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत दो साल पहले की या तीन साल पहले की कोई ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो हालांकि कुछ एक क्वेश्चन होते हैं जो हार्ड होते हैं अटैम्प्ट करने के लिए, लेकिन मैक्सिमम जो आपके क्वेश्चन होते हैं वो आपके पिछले छः सात आठ महीने की जीके में से ही पूछे जाते हैं। आपके नॉन वर्बल जो क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं। इसमें आप देख रहे हैं कि जो फिगर्स के अंदर जो चौथी फिगर होगी जहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा वो क्या होगी, तो यहाँ पर जैसे एक सर्किल के बाहर दो छोटे सर्किल हैं तो और सेकंड फिगर में दोनों अंदर आ गए। इसी प्रकार से एक जो रेक्टेंगल है उसके बाहर दो सर्किल है तो नेक्स्ट जो फिगर होगी उसमें रेक्टेंगल के अंदर ये सर्किल छोटे वाले आ जाएंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर बी होगा। काफ़ी सिंपल जो नॉन वर्बल जो इसमें आते हैं, इतना हाई लेवल का नहीं आता है, क्योंकि आप भी जानते हैं कि टेंथ लेवल का एग्जाम है तो बहुत हाई लेवल की चीज़ें इसमें नहीं पूछी जाती हैं, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन फिर भी आपको इनकी प्रैक्टिस अगर आप ठीक ठाक करते हैं तो आराम से ये जो एग्जाम है वो क्लियर कर लेंगे। दोस्तों, इसके बाद नेक्स्ट है कि जैसे हमारे हिंदू धर्म में चार वेदा हैं, तो उन वेदा के अंदर कौन से जो वेद के अंदर म्यूज़िक के बारे में बताया गया, यानी कि संगीत के बारे में बताया गया है। तो ये जो सामवेद है इसमें संगीत के बारे में बताया गया है, तो इसका जो ऑप्शन है वो फोर वो करेक्ट होगा। इसी प्रकार से जैसे नेक्स्ट ये फिगर है, तो इसमें कौन सा फिगर ओड वन आउट, यानी कि कौन सा फिगर सबसे अलग है, तो आप देख रहे हैं सी को छोड़कर बाकी जो सभी जो एरो हैं वो घड़ी के विपरीत दिशा में घूम रहा है, तो इसलिए जो सी है वो ओड वन आउट हो जाएगा। दोस्तों, इसके बाद पूछा गया कि कौन सा मेटल है जो कि लाइट बल्ब की फिलामेंट को यूज़ करने में के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो ये जो है ये टंगस्टन है, यानी कि जनरल साइंस के जो बेसिक क्वेश्चन है वो आपसे इसमें पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे सारे क्वेश्चन। उम्मीद है कि इन क्वेश्चनों से थोड़ी आपको क्लैरिटी मिली होगी कि किस टाइप से क्वेश्चन आते हैं। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और बने रहें मेरे साथ इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।